हेलो गाइस, आज हम सीखेंगे ईडियम एंड फ्रेजेस। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आज का फर्स्ट ईडियम है मुँह में राम बगल में छुरी, means honey tongue heart of gall. इसका मतलब होता है कि मुँह के सामने चिकनी चुपड़ी बातें करना और पीठ पीछे दूसरे के प्रति घृणा का भाव रखना। जिसकी लाठी उसकी भैंस, मीन्स माइट इज़ राइट। इसका मतलब होता है कि जो ताकतवर होता है उसकी ही बात मानी जाती है। लालच बुरी बला है, means greed is a curse. इसका मतलब होता है कि लालच नहीं करना चाहिए। एक हाथ से ताली नहीं बजती, means it takes two to make quarrel. इसका मतलब होता है कि जब दो लोगों के बीच झगड़ा होता है तो उनमें दोनों की ही कुछ ना कुछ गलती होती है। एक ही थाली के चट्टे बट्टे means birds of a feather flock together. इसका मतलब होता है कि एक जैसे लोग एक ही साथ रहते हैं। बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद, means to cast pearls before swine. इसका मतलब होता है कि मूर्ख व्यक्ति को गुणों की पहचान नहीं होती। खोदा पहाड़ निकली चुईया, means much ado about nothing. इसका मतलब होता है कि बेवजह की मेहनत। नाच ना जाने आंगन टेढ़ा, means a bad workman quarrels with his tools. इसका मतलब होता है कि बेवजह के बहाने बनाना। घर की मुर्गी दाल बराबर, मीन्स फैमिलियरिटी ब्रीड्स कॉन्टेम्प्ट। इसका मतलब होता है कि घर की अच्छी चीज़ की भी कद्र नहीं होती। ऊँट के मुंह में जीरा, means a drop in ocean. इसका मतलब होता है कि जब ज़्यादा की आवश्यकता हो तब थोड़ा मिल पाना। ऊंची दुकान फीके पकवान, means great boast small roast. इसका मतलब होता है कि देखने में तो बहुत अच्छा होना पर असलियत में सामान्य। कर भला हो भला, मीन्स लाइट रिफ्लेक्ट लाइट। इसका मतलब होता है कि जब आप अच्छा करोगे तभी तो आपका अच्छा होगा।
नाम के बड़े दर्शन के छोटे means great cry and little wool. इसका मतलब होता है कि जब किसी चीज़ को बहुत बड़े तरह से बताया जाता है और वास्तविकता में वह उस तरह की नहीं होती। थोथा चना बाजे घना means empty vessel make the most noise. इसका मतलब होता है कि वह व्यक्ति जो गुण और विद्या कम होने पर भी आडंबर करे। लोहा को लोहा काटता है मीन्स डायमंड कट डायमंड्स। इसका मतलब होता है कि बुराई को बुराई से ही जीता जा सकता है। दूध का जला छाछ भी फूंक फूंक कर पीता है means a burnt child dreads the fire. इसका मतलब होता है एक बार धोखा खाने के बाद बहुत सोच विचार कर विचार का कर काम करना। अंत भला तो सब भला means all is well that end well. इसका मतलब होता है कि अंत में जो होता है वही मायने रखता है। चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात means a nine days wonder. इसका मतलब होता है कि सीमित अवधि के लिए आया अच्छा समय। जो गरजते हैं वो बरसते नहीं means barking dog seldom bites. इसका मतलब होता है जो व्यक्ति बढ़ चढ़कर बातें करता है वह असल में वैसा कार्य नहीं कर सकता। जैसा बोओगे वैसा काटोगे means as you sow so shall you reap. Mean इसका मतलब होता है कि जैसा करोगे वैसा ही फल भुगतना पड़ेगा। उल्टा चोर कोतवाल को डांटे means the pot is calling the kettle black. इसका मतलब होता है कि दोषी व्यक्ति द्वारा किसी दूसरे निरपराध व्यक्ति पर दोष मारना। दूर के ढोल सुहावने होते हैं means grass on the other side always look greener. इसका मतलब होता है कि दूर से सब अच्छा लगता है। जैसे को तैसा मीन्स टिट फॉर टैट। इसका मतलब होता है कि जैसा कार्य किया हो उस तरह उसे दंड दिया जाना। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको डेली लाइफ में यूज़ होने वाले Hindi to English word meaning की नॉलेज मिलती है। अगर आप इन कॉमन वर्ड मीनिंग को सीखना चाहते हैं तो हमारी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट करें। तो मिलते हैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।